Hello, welcome back to my channel. आप सबका मैं फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। आज हम यहाँ पर Lecture 17 देख रहे हैं। साइंस को जो हमने शुरू किया था उसमें हम दो तीन पार्ट, दो पार्ट्स ऑलरेडी देख चुके हैं, तीन पार्ट देख चुके हैं जो भी आ चुके हैं। आज हम यहाँ पर शरीर और स्वास्थ्य और फिर इसके बाद पर्यावरण विज्ञान और रक्षा विज्ञान से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको बिल्कुल मत स्किप करिएगा। लास्ट 15-16 वाला लेक्चर अभी तक नहीं देखा है जो कि पूरी तरह से साइंस से कनेक्टेड है, डेडिकेटेड है, उसको नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए, फिर इस लेक्चर को देखिए और लग जाइए इस रणभूमि में, क्योंकि अब बहुत कम समय बचा है UPPSC के लिए भी। तो प्लीज़ प्लीज़ खुद को झोंक दीजिए, अच्छे से जल्दी से जल्दी इस चीज़ों को रिवाइज़ करिए, टॉपिक को समझिए। कोई चीज़ नहीं समझ आती, कोई क्वेरी है तो तुरंत मुझे आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम चैनल और मेरी telegram आईडी पर मुझे मैसेज करिए कुछ समस्या आ रही है पढ़ने में तो। और वीडियो अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ आपकी ड्यूटी है कि साथ साथ में छोटा सा लाइक कर दीजिए, कमेंट करना ना भूलें, वीडियोस को शेयर कर सके तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि टाइमली इस तरह से नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। आज हमने जैसा कि कहा सबसे पहले हम क्या देखेंगे, शरीर एवं स्वास्थ्य विषयक वैज्ञानिक गतिविधियाँ। ठीक है, तो यहाँ पर वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट 2023 सबसे पहले दिया गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, पहले तो समझना है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपोर्ट कहूँगी मैं इसको। इसमें क्या है कि ये विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, यानी कि जो आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है इसके द्वारा वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट को जारी किया गया है, पहली चीज़। अब ऐसा क्या इंपॉर्टेंट है इसमें जो मैंने कहा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसा इसलिए कि ये जो तपेदिक, ये जो टीबी है ना, ये दूसरा प्रमुख कारण बन गया है मृत्यु के मामले में भारत में, ठीक, विश्व में एक संक्रामक, जैसे कि यहाँ पर वर्ल्ड लेवल पर अभी बात कर रहे हैं फिलहाल हम, ठीक है, इसमें कह रहे हैं कि दूसरा प्रमुख मृत्यु, सबसे ज़्यादा मृत्यु अगर दूसरे नंबर पर किसी से हो रही है तो वो टीबी से हो रही है, यानी कि पहले नंबर पर किससे हुई है, आप देखेंगे कोरोना वायरस की बीमारी के बाद विश्व में एक ऐसा संक्रामक कारक है जिससे होने वाली मृत्यु के मामले में टीबी दूसरे नंबर पर है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, यानी कि टीबी जो है सेकेंड पोजीशन पर है डेथ के मामले में, जबकि आप देखेंगे फर्स्ट पोजीशन पे कोविड रहा है अभी, ठीक है। और वर्ष 2002 में अगर आप देखेंगे विश्व स्तर पर टीबी से ग्रसित लोगों की संख्या कितनी थी, 7.5 मिलियन रही है। अब वैश्विक टीबी निगरानी के बाद क्या हुआ, 1995 में वैश्विक टीबी निगरानी जो है इस संगठन के द्वारा 1995 में वैश्विक टीबी निगरानी शुरू किया गया। इसके बाद तो टीबी के पीड़ितों की संख्या में और वृद्धि देखी गई है, और वो वृद्धि अब देखी जाएगी तो 2022 में कितनी है, इतनी देखने को मिलती है। और पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है कि वैश्विक टीबी निगरानी कब लाया गया था, 1995 में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, 2022 में विश्व स्तर पर अनुमानित टीबी प्रसार दर लगभग प्रति हर साल 1 लाख जनसंख्या पर नए मामले आते हैं 133, ठीक है। तो टीबी प्रसार दर क्या है, 133 है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपका। पूरे विश्व में अगर टीबी के दो तिहाई मामले देखे जाएं तो 8 देशों में दो तिहाई मामले सबसे ज़्यादा दिखाई देते हैं। पहले नंबर पे आप देखेंगे भारत है, अपना प्यारा भारत 27%, इंडोनेशिया में 10%, चीन में 7.1%। भारत की स्थिति देख रहे हैं आप, अब यहाँ पर ये मुद्दा क्यों आया है इम्पॉर्टेंट, क्योंकि अपनी गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि भाई यहाँ पर जो विश्व रिपोर्ट, जो तपेदिक रिपोर्ट इत्यादि दी गई है, इनका जो टारगेट है, कह रहे हैं कि 2030 तक हम कोशिश करेंगे विश्व में कि जो है टीबी से टीबी मुक्त विश्व को करा दिया जाए। लेकिन भारत भाई ने क्या किया है, भारत ने कहा है कि हम तो 2025 तक ही कर देंगे ऐसा। अब, अब यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्टरी क्यों है, अब इसको समझिए। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि वर्ष 2027 तक टीबी उपचार कवरेज का लक्ष्य 90% निर्धारित किया गया है। यहाँ कह रहे हैं ये पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 2027 तक टीबी के उपचार कवरेज का लक्ष्य 90% रखा गया है और रिपोर्ट के अनुसार 2022 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान है, ध्यान रखिएगा, 2022 में विश्व स्तर पर टीबी के सर्वाधिक मामले भारत में 27% दर्ज किए गए। मतलब आप देखिए टारगेट हमने विश्व स्तर पर 2030 है, हमने 25 ले लिया। 25 के हिसाब से अगर आप देखो तो अभी 2022 में 27% पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा टीबी के मामले हमारे पास है। तो क्या लगता है आपको कि 2025 तक हम टीबी मुक्त हो पाएंगे? उस कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हो जाता है। और 9 सितंबर 2022 को यहाँ पर देखेंगे प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ किया गया था, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है पीटी के लिए। भारत प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान शुरू किया गया था। अब यहाँ पर वही बात कही गई है ना कि 2025 तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है, वैश्विक टीबी लक्ष्य जबकि आपका 2030 है। भारत सरकार ने जो लक्ष्य रखा है भारत के लिए 2025 रखा है टीबी उन्मूलन का, और वैश्विक लक्ष्य जो है टीबी उन्मूलन का वो 2030 है, ठीक है। अब यहाँ कह रहे हैं ये जो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त अभियान है उसके तहत निक्षय मित्र पहल के माध्यम से निक्षय मित्र पहल के माध्यम से टीबी मरीजों को गोद लिया जाता है, जिससे उनकी देखभाल और इलाज किया जाता है। तो यहाँ पर नी छः जो आपका दिया जा रहा है, नी छः का अभिप्राय है टीबी को समाप्त करने के लिए, एन आई नी एंड क्षय टीबी, ठीक है। नी छः किससे संबंधित है? टीबी को समाप्त करने के लिए उनके मरीजों को गोद लिया जाता है और उनकी देखभाल की जाती है, उनके इलाज में मदद की जाती है। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय पोल्ट्री क्षेत्र दूसरा टॉपिक है, भारतीय पोल्ट्री क्षेत्र एवियन इन्फ्लुएंजा से मुक्त। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन, यहाँ पर एवियन ये पक्षी की बात करता है, एवियन से क्या मतलब है, यहाँ पक्षी की बात करता है, इन्फ्लुएंजा यहाँ पर ये फ्लू की बात कर रहा है, ठीक है, फ्लू की बात कर रहा है। तो बेसिकली किसकी बात कर रहा है, ये बर्ड फ्लू की बात कर रहा है, ठीक है, बर्ड फ्लू की बात कर रहा है। तो ये क्या है, ये विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन की World Organisation for Animal Health WOAH द्वारा भारतीय पोल्ट्री क्षेत्र के अत्यधिक रोगजनक एवियन इन्फ्लुएंजा के से मुक्ति होने की भारत की स्व घोषणा को मंजूरी प्रदान की गई। किसके द्वारा, किसके द्वारा की गई है? वोआ के द्वारा, विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पर यह कह रहा है कि विश्व अंडा दिवस के अवसर पर ये प्रदान की गई है मंजूरी। अब विश्व अंडा दिवस कब होता है? अब इस बार जो विश्व अंडा दिवस पड़ा है वो 13 अक्टूबर को पड़ा है, ठीक है। अब आप कहेंगे इस बार पड़ा है मतलब मैडम दिवस तो एक ही, हर साल एक ही वर्ष, हर प्रतिवर्ष तो एक ही समय पे होता है, लेकिन नहीं, विश्व अंडा दिवस जो है वो आप ध्यान रखिएगा सेकेंड फ्राइडे एवरी year of second Friday of October मनाया जाता है। मतलब हर साल अक्टूबर के दूसरे फ्राइडे जो आता है, सेकंड वीक का जो फ्राइडे आता है उसमें मनाया जाता है। और इस बार जो सेकंड फ्राइडे था अक्टूबर का वो तेरह अक्टूबर को पड़ा, इसलिए विश्व अंडा दिवस इस बार तेरह अक्टूबर को मनाया गया है। ठीक है, याद रखना है। ठीक है, इसके बाद ये बस इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लिया। इसके बाद अगला यहाँ पर हम आते हैं, अगला टॉपिक है आर टू वन मैट्रिक्स एम द्वितीय मलेरिया रोधी टीका। द्वितीय मलेरिया रोधी टीका यानी कि पहले भी कोई मलेरिया रोधी टीका आया है, यानी कि ये जो वैक्सीन है वो दूसरी है। पहली कौन सी वैक्सीन होगी उसको पहले हम देख लेते हैं। जो पहली वैक्सीन थी 2021 में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा आई थी वो थी मॉक्सक्यूरिक्स। मॉक्सक्यूरिक्स क्या है, पहली वैक्सीन थी, ठीक है, पहली वैक्सीन थी, पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद आप देखेंगे जो आर टू वन ये मैट्रिक्स एम टीके को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जेनर इंस्टीट्यूट और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा विकसित किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पीटी। जो टीका है मैट्रिक्स एम आपका वैक्सीन है, मलेरिया रोधी टीका जो दूसरा आया है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके की जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और जेनर इंस्टीट्यूट और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा विकसित किया गया है संयुक्त रूप से। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद अब अगला क्या कह रहा है इसी में आगे देखते हैं, 136 पेज नंबर खोलिए। इसमें कह रहा है कि इस टीके के विकास में अमेरिका जैव प्रौद्योगिकी कंपनी नोवावैक्स इंक और नोवावैक्स इंक की एंड एडजुवेंट प्रौद्योगिकी की भी महत्वपूर्ण भूमिका इसमें रही है। ठीक है, अब इस टीके में नोवावैक्स का मैट्रिक्स एंड एजुवेंट शामिल है। देखिए अब ये कुछ ऐसे बहुत डेप्थ में जाके टर्म्स हैं जिनको समझने की ज़रूरत अभी नहीं है, ना मेरा बैकग्राउंड साइंस का ना आप में से बहुत से लोगों का बैकग्राउंड साइंस का है, तो इसको सिंपल तरीके से समझना है कि इस टीके में नोवोवैक्स का मैट्रिक्स एंड एजुवेंट, एडजुवेंट, एडजुवेंट है उस शामिल किया गया है। ये क्या है, एक सेपोनिन आधारित एडजुवेंट है। ठीक है, अब ये सेपोनिन क्या होता है इसको यहाँ पर समझ लीजिए। सेपोनिन बेसिकली क्या है कि चिली में पाए जाने वाला, इंपॉर्टेंट है ये, चिली में पाए जाने वाला क्विलाजा सेपोनेरिया या फिर सोप पार्क, सोप वार्क पेड़ में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाली यौगिक यानी कि कॉम्पाउंड्स हैं जिन्हें अद्वितीय औषधीय गुण होते हैं। ठीक है, उसमें औषधीय गुण होते हैं। और यहाँ पर किसकी सोपेनिन क्या है, तो ये औषधीय गुणों से युक्त है, चिली में पाए जाने वाला एक तरह से पेड़ है ये। ठीक है, इसके बारे में कह रहा है और कह रहे हैं कि जो एडजुवेंट है वो किसी टीके का ऐसा घटक होता है जो उस टीके के प्रति शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली, इम्यून सिस्टम की प्रतिक्रिया को बढ़ा देता है, जिससे वह टीका अधिक शक्तिशाली और टिकाऊ, ड्यूरेबल हो जाता है। तो ये एडजुवेंट जो प्रौद्योगिकी है वो क्या है, वो यहाँ पर आपको दोनों को एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ तक ठीक है। ठीक है, अब यहाँ पर ये, ये हमने समझ लिया कि भाई सेपोनिन क्या होता है, एडजुवेंट क्या होता है और ये किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है। और ये टॉपिक ओवरऑल जो है यहाँ पर पहला और दूसरा जो मलेरिया रोधी टीका है वो हमने देखा।
अगला टॉपिक है डब्ल्यू एच ओ। देखिए अब ये डब्ल्यू एच ओ, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, होमवर्क क्या है आपका आज का, आज का होमवर्क लोड कर लीजिए। जैसे डब्ल्यू टी ओ हो गया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, I am F हो गया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हो गया, इसके बाद वर्ल्ड बैंक विकास ये हो गया आपका, ठीक है, विश्व बैंक हो गया, यू एन एफ सी हो गया, इसके बाद आपका ये सब डब्ल्यू एच ओ हो गया। इन सब के बारे में ज़रा डिटेल में आप जान लीजिए, ये आपको पी वाई क्यू में मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल जाएगा। पी वाई क्यू में साइंस की आपकी पूर्वावलोकन होगी, उसमें आसानी से दिया गया, उसको जाके देख लीजिए। साइंस में भी इकोनॉमिक्स में भी आपको दिया गया, तो उसको जाके देख लीजिए, इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हर साल आता है, ठीक है। अब यहाँ कह रहे हैं डब्ल्यू एच ओ द्वारा रोगी सुधार सुरक्षा अधिकार चार्टर का अनावरण किया गया है, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा charter on patient safety rights का अनावरण किया गया है, ये हमें समझ आ गया, ठीक है। इसमें क्या होता है कि स्वास्थ्य देखभाल की सुरक्षा के संदर्भ में सभी रोगियों को कुछ मूल अधिकारों को रेखांकित करने वाला ये रोगी सुरक्षा अधिकार पहला ऐसा चार्टर बनाया गया है। अब यहाँ पर क्या है कि वर्ष 2021 में डब्ल्यू एच ओ द्वारा वैश्विक रोगी सुरक्षा कार्य कार्य योजना 2021 से 30, यानी कि एक दशक की बात कर रहा है यहाँ पर, ठीक है, को अंगीकृत किया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर डेट चेंज करके पूछ सकते हो और आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। तो 2021 में डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व रोगी सुरक्षा कार्यक्रम 2021 से 30 तक के लिए एक दशक के लिए अंगीकृत किया गया था, ठीक है, यहाँ पर क्लियर है। अब ये बॉक्स में क्या कह रहा है, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है, तो सबसे पहले तो 17 सितंबर मनाया जाता है, वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे। इस बार की अगर थीम की बात की जाए, रट लेना है, इस बार की थीम क्या है, रोगी सुरक्षा के लिए रोगियों को संलग्न करना। इंग्लिश में याद रखना है, engaging patient for patient safety, engaging patient for patient safety. और विश्व रोगी दिवस कब मनाया जाता है, 17 सितंबर को मनाया जाता है। यहाँ तक क्लियर है, कोई डाउट, कोई समस्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी पेज पे आप देखेंगे पेज नंबर 136 पर आपको एक और टॉपिक मिलता है जिसका नाम है डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023, ठीक है। अब ये क्या है, यहाँ पर world W H O traditional medicine global summit, यानी कि ये जो है गांधीनगर गुजरात में पहला डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। और डब्ल्यू एच ओ के बारे में यहाँ पर कह रहा है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा है, 1948 में बेसिकली बना था। इसका हेड क्वार्टर अगर आप देखेंगे तो कहाँ है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है, स्विट्जरलैंड में है। तो ये डब्ल्यू एच ओ के बारे में मैंने थोड़ा बता दिया है, आप इसके बारे में और जानना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि जी ट्वेंटी इसके किस किसके द्वारा इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है, चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का, तो ये स्वास्थ्य मंत्रियों की जी ट्वेंटी स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक के साथ इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। ये स्टेटमेंट के तौर पे यहाँ पर कुछ और पुट कर देंगे और आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, इसलिए ध्यान रखना है, ठीक है।
अब इसका विषय क्या है कि towards health and well being for all, यानी कि सभी के लिए स्वास्थ्य एवं कल्याण की ओर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कह रहे हैं कि ये प्रथम जो विश्व शिखर सम्मेलन हुआ है, इसके परिणामों को देखते हुए गुजरात घोषणा पत्र जारी किया गया है। एक गुजरात डिक्लेरेशन जारी किया गया, उसके अंतर्गत कहा गया है कि इसमें औषधि चिकित्सा के प्रकारों में आप देखेंगे हर्बल औषधियाँ, स्वदेशी पारंपरिक औषधि, होम्योपैथी, पारंपरिक चीनी औषधि, नेचुरोपैथी, वायरो वायरोप्रैक्टिक उपचार इत्यादि तरीके के औषधियाँ इसमें शामिल हैं, ठीक है। बस इतना है कि इसको पढ़ लेना है, मनोज को छोड़ सकते हैं, ये चीज़ आप थोड़ा सा देख लेंगे जो मैंने हाईलाइट किया, ठीक है। अब पीटी के लिए क्या यहाँ पर इंपॉर्टेंट है इस बॉक्स के अंतर्गत, इस बॉक्स में क्या कह रहे हैं, तो यहाँ कह रहे हैं डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र है, यानी कि प्रधानमंत्री मोदी ने जामनगर गुजरात में W H O World Health Organization पारंपरिक चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र, ठीक है, W H O global centre for traditional medicine की आधारशिला रखी है। और इसमें कहा गया है कि विक, किसी विकासशील देश में स्थापित किया गया संयुक्त राष्ट्र का पहला और सबसे बड़ा पारंपरिक चिकित्सा केंद्र कहाँ खोला गया है, जामनगर गुजरात में। कौन सा? W H O global centre for traditional medicine. और कहाँ पर खोला गया? किसी विकासशील देश में सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इसको स्थापित किया गया है। और वो केंद्र कहाँ पर है आपका? गुजरात जामनगर में है, याद रखना है, पीटी के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। इसके बाद आता है राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन। तो यहाँ पर सिकल सेल एनीमिया के बारे में बात कर रहा है, तो मध्य प्रदेश के से देखेंगे राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया एनीमिया का उन्मूलन का मिशन का शुभारंभ किया था नरेंद्र मोदी जी ने। और इस मिशन मिशन है भाई, टारगेट लिया है आपको, तो टारगेट है कि दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं, इसी के अंतर्गत क्या कह रहे हैं कि मिशन के शुरुआत में सत्रह राज्यों को प्राथमिकता दी गई है जहां पर सिकल सेल रोग का अधिक प्रसार है। मतलब आप ज़्यादातर देखेंगे सिकल सेल रोग का जो अधिक प्रसार है वहाँ पर एस टीज क्षेत्र में आपको ज़्यादातर ये देखने को मिलेंगे। वो एस टीज क्षेत्र में आपका एक असम भी आता है, उत्तर प्रदेश तो है ही, असम भी आता है। असम नॉर्थ ईस्ट का इकलौता ऐसा राज्य है जो इसके अंतर्गत आया है। बाकी के राज्य एक बार पढ़ लेना है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि सिकल सेल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है। सिकल सेल एनीमिया क्या है? एक आनुवांशिक रोग है। क्या है? आनुवांशिक रोग है। और इस बीमारी में रोगी की जो लाल रक्त कोशिकाएं यानी कि रेड ब्लड सेल्स हैं वो ऑक्सीजन की कमी से अर्ध गोलाकार और सख्त हो जाती है। यहाँ कहने का तात्पर्य यहाँ पर क्या है, इसको ऊपर यहाँ बनाती हूँ। देखिए यहाँ पर कह रहे हैं जो हमारी बीमारी से जो जो कोशिकाएं हैं ना, यहाँ पर देखिए इस तरह से बनाने की कोशिश करती हूँ। जो कोशिकाएं इसमें कह रहे हैं कि जो लाल रक्त कोशिकाएं वो ऑक्सीजन की कमी से अर्ध और गोलाकार सख्त हो जाती है। देखिए इस प्रकार से हमारी कोशिकाएं हैं, ठीक है, गोल गोल है, राउंड है, अर्ध गोलाकार है, लेकिन जब क्या कहते हैं कि जब इसमें रेड ब्लड सेल्स ऑक्सीजन की कमी से क्या हो जाता है, ये ऑक्सीजन की कमी से ये जो है अर्ध गोलाकार और सख्त हो जाती है, यानी कि इस प्रकार से हो जाती हैं, ये इस प्रकार से हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है, जिसे सिकल सेल जो है कहा जाता है। इसके कारण क्या होता है, सिकल सेल धमनियों में अवरोध उत्पन्न करता है, जिससे शरीर में हीमोग्लोबिन और रक्त की कमी होने लगती है, इसलिए रोग को सिकल सेल एनीमिया कहा जाता है। एक तरह से ये पूरा अच्छे से रट लेना है आपको, यहाँ तक क्लियर है। तो सिकल सेल एनीमिया क्या है, लाल रक्त कोशिका रेड ब्लड सेल्स की कमी के कारण अर्धगोलाकार और सख्त हो जाती है, जिसके कारण हीमोग्लोबिन और रक्त की कमी होने लगती है, और ये रोग जो है ये एनीमिया, इसको सिकल सेल एनीमिया रोग कहा जाता है। ठीक है, अब इसके साथ साथ आपका एक होमवर्क इसी संदर्भ में है, जैसे रेड ब्लड सेल्स की बात की गई है यहाँ पर, ठीक है, उसी प्रकार से वाइट ब्लड सेल्स कौन कौन से होते हैं उनको ज़रूर देख लीजिएगा। इसी के साथ साथ आपको जितने भी ब्लड ग्रुप्स हैं उनके बारे में अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा, आपको साइंस के पूर्णावलोकन में पी वाई क्यू में आराम से सारा कुछ मिल जाएगा। ठीक है, blood groups, red blood cells क्या होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स क्या होते हैं, उनको देख लेना है थोड़ा सा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक क्या है, बेलीज मलेरिया युक्त। तो क्या है ये, क्या है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बेलीज को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है, यानी कि मलेरिया मुक्त प्रमाण हासिल करने वाला अमेरिका क्षेत्र का चौथा और मध्य अमेरिका का दूसरा देश बन गया है। ठीक है, दूसरा देश जो है ये बन गया है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि पराग्वे, अर्जेंटीना और अल सल्वाडोर ने 2018, 19 और 21 में मलेरिया मुक्त देश का प्रमाण पत्र हासिल कर लिया था। ठीक है, तो अब बेसिकली यहाँ पर कह रहे हैं कि जो मलेरिया मुक्त कंट्रीज़ हैं वो पराग्वे है, अर्जेंटीना है, अल सल्वाडोर है, बेलीज है। इसके साथ साथ आप यहाँ पर देखेंगे और कौन कौन सी है, डब्ल्यू 2023 में अजरबैजान है और तजाकिस्तान को मलेरिया मुक्त भी घोषित कर दिया गया है। ठीक है, और फिर विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2023 और भारत की क्या स्थिति है, तो 2022 में विश्व स्तर पर दो टू फोर्टी नाइन मिलियन मलेरिया के मामले दर्ज किए गए हैं और 2022 के अनुसार दक्षिण पूर्व एशिया में मलेरिया के कुल मामलों में भारत 66 परसेंट के लिए जिम्मेदार है। और भारत कहता है कि भाई और भी तो कई बीमारियों में एक टारगेट ले रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखना है कि वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट 2022 के अनुसार दक्षिण पूर्व एशिया में मलेरिया के कुछ मामलों में भारत 66 परसेंट के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ और, ये पराग्वे, अर्जेंटीना, साल्वाडोर, यहाँ पर आपने देखा कि मलेरिया मुक्त कंट्रीज़ कौन सी, पराग्वे, अर्जेंटीना, साल्वाडोर, ये तीन ये हो गए। इसके बाद आपकी अजरबैजान है, तजाकिस्तान पाँच ये हो गए। फिर ठीक है, और पाँच मतलब टोटल इतने सारे जो हैं वो मलेरिया मुक्त देश यहाँ पर कहलाते हैं। अगला टॉपिक है यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ अंतर्राष्ट्रीय रोगाणु निगरानी नेटवर्क। तो अंतर्राष्ट्रीय रोगाणु नेटवर्क निगरानी नेटवर्क जो है ये इंटरनेशनल ये W T O W H O ठीक है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसको, इस नेटवर्क को लॉन्च किया गया है। और इसमें क्या है कि संक्रामक रोग खतरों से लोगों की बचा, बचाव करना। इसमें क्या है कि जो जीनोमिक्स है ना, जो जीनोमिक्स है उनकी जीनोमिक्स की शक्ति के माध्यम से संक्रामक रोग खतरे से लोगों की रक्षा करना है, ठीक है। यानी कि ये आनुवंशिक कोड का विश्लेषण किया जाता है, इसमें जीवाणु और अन्य रोगजनक जीवों के आनुवंशिक कोड का इसमें विश्लेषण किया जाता है। और I P S N का सचिवालय, यानी कि ये जो बात कर I P S N यानी कि आपका ये अंतर्राष्ट्रीय रोगाणु नेटवर्क निगरानी नेटवर्क जो है, इसका सचिवालय W H O hub for pandemic and epidemic intelligence में स्थित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना होगा कि इसका सचिवालय कहाँ पर है, ठीक है। बस इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट है। कोई चीज़ अब तक समझ नहीं आई है तो पॉज ले लीजिए, वीडियो को पॉज करिए और मुझे बताइए कि कहाँ आपको क्या समझ नहीं आया है, ठीक है। इसके बाद अगला टॉपिक है वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023। तो ये जो है वाराणसी में इसका उद्घाटन हुआ है। और इसमें मेन चीज़ क्या याद रखनी कि ग्राम पंचायतों के सहयोग से, सहयोग का लाभ उठाने के लिए टीबी ग्राम मुक्त पहल को भी लॉन्च किया गया है। तो ग्राम पंचायतों के सहयोग का लाभ उठाने के लिए टीबी ग्राम मुक्त, टीबी ग्राम मुक्त पंचायत पहल का लॉन्च किया गया। बस इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट। तो पेज नंबर 137 तक हमने ये देखा। अब हम आते हैं पेज नंबर 138 पर, जिसमें हम पर्यावरण विज्ञान, ठीक है, एनवायरनमेंट इकोलॉजी जो है साइंस को अब हम यहाँ पर देखने वाले हैं। क्लियर है? अभी तक कुछ नहीं समझ आया है तो कमेंट कर दीजिएगा, पूछ लीजिएगा कोई डाउट है किसी प्रकार का। लेकिन वीडियो को पूरा देखना है, स्किप कर करके मत देखिए। 1.5x या 1.25x पर इसको चला कर देख लीजिए तो जल्दी से समझ में भी आ जाएगा और फटाफट कंप्लीट भी हो जाएगा, ठीक है। तो नीलगिरी तहर परियोजना, नीलगिरी तो सबसे पहले समझना है, नीलगिरी जो पशु है वो क्या है, एक पहाड़ी है, एक पर्वतीय जानवर इलाके में पाया जाता है, ठीक है। अब ये तमिलनाडु का राजकीय पशु है जिसके कारण नीलगिरी तहर परियोजना को मंजूरी दी गई है, पहली चीज़, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे कि हर वर्ष 7 अक्टूबर को नीलगिरी तहर दिवस मनाया जाता है, ठीक है, नीलगिरी तहर के संरक्षण के उपलक्ष्य में। और ये पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाने वाला खुरदरा खुरदार जानवर है। अब यहाँ पर देखेंगे आईयूसीएन की रेड लिस्ट जो जारी की जाती है उसमें इंडेंजर्ड की श्रेणी में इसको शामिल किया गया, किसको, नीलगिरी को, यानी कि संकटग्रस्त श्रेणी के अंतर्गत इसको शामिल किया गया है। फिर अगला टॉपिक क्या कहता है, देश का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य 20 सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य जो है इसके गठन की अधिसूचना जारी की गई थी, ठीक है। और ये चौवनवा देश का बाघ अभ्यारण्य है, देश का चौवनवा है और मध्य प्रदेश का सातवां बाघ अभ्यारण्य है। कौन सा? वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य। अब ये जो वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य है ये बेसिकली आप देखेंगे नैरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य और वीरांगना दुर्गावती वन्यजीव अभ्यारण्य दोनों को मिलाकर एक जो है आपका वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य बना है। तो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है ना, दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कौन कौन सी हैं, नैरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य और फिर इसके बाद है Veerangana Durgavati wild life sanctuary, इन दोनों को मिलाकर आपका बनता है वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य। क्लियर है?
ये आकार में, ये जो बाघ अभ्यारण्य आकार में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है, वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आते हैं, यहाँ क्या कह रहे हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, इससे पता चलेगा कितने बाघ अभ्यारण्य है मध्य प्रदेश में। तो जैसे कान्हा है, सतपुड़ा है, संजय धुबरी है, पेंच है, बांधवगढ़ है, पन्ना है, इसको एक बार रीड कर लीजिएगा, आपसे हो सकता है क्रम वाइज पूछ ले या पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में कितने बाघ अभ्यारण्य हैं, उसमें से कुल कितने यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद आता है नमो 108 कमल की एक नई प्रजाति खोजी गई जिसका नाम है नमो 108 कमल अभियान का ही शुभारंभ इस अवसर पर किया गया था। और ये जो है 108 पंखुड़ियाँ होने के कारण नमो 108 इसका नाम दिया गया है। और इसमें क्या है कि ये जो सी एस I R है ये लखनऊ स्थित यानी कि राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान द्वारा विकसित किया गया है। ये पुष्प जो है C S I C S I R द्वारा ये संस्थान जो है सी एस I R की राष्ट्रीय वनस्पति वनस्पति अनुसंधान संस्थान द्वारा जो कि लखनऊ में अवस्थित है उसके द्वारा विकसित किया गया है। ये पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। ठीक है, पीटी के लिहाज से ही काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर कह रहा है कि इसके कुछ हमें लक्षण इत्यादि देखने हैं, जैसे कमल के पुष्प की अन्य प्रजातियों के विपरीत नमो 108 प्रजाति मौसम परिस्थिति के प्रति अधिक लचीली है, यानी कि वेदर रेजिलेंट है इसमें। ठीक है, दूसरा इसका देखेंगे इसका लक्षण क्या है कि जो 108 प्रजाति है मार्च से दिसंबर तक पुष्पित होती है और कमल की अन्य प्रजातियों की तुलना में प्रजाति सबसे लंबे समय तक पुष्पित रहती है। ठीक है, और 108 प्रजाति की खोज मणिपुर में कई वर्ष पहले ही की जा चुकी थी। तीसरा इसका गुण क्या है कि नमो 108 भारत में कमल की पहली ऐसी प्रजाति जिसका जीनोम पूरी तरह से अनुक्रमित है, सीक्वेंस्ड है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगला टॉपिक है हमारा अखिल भारतीय बाघ आकलन 2022। यहाँ पर क्या है, ग्लोबल टाइगर डे के दिन वैश्विक बाघ दिवस जो है 29 जुलाई को मनाया जाता है, पहली चीज़ हमें याद रखनी है। और ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन ये पांचवीं फिफ्थ साइकिल के विस्तृत परिणाम जो है इसके द्वारा जारी किए गए हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है अखिल भारतीय बाघ आकलन में कि स्टेटस ऑफ टाइगर्स को predators and prey in India, status of tigers को predators and prey in India नामक रिपोर्ट में संकलन संकलन ये प्रस्तुत किया गया है। और प्रेजेंट टाइम में अगर आप देखेंगे भारत में बाघों की अनुमानित संख्या कितनी, तीन हज़ार छः सौ बयासी है। ठीक है, अब इसमें देखेंगे कि उत्तराखंड में अगर आप जाएंगे, इसमें सीधे नीचे फैक्ट पे आते हैं, उत्तराखंड में कार्बेट बाघ अभ्यारण्य में बाघों की संख्या मात्र 260 है। ठीक है, अब कहते हैं कि भारत में बाघों की संख्या अगर 2022 में देखी जाए तो शीर्ष राज्य कौन-कौन से हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। शीर्ष राज्य आपके मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। किस देश में कितने बाघों की संख्या है, किस राज्य में कितनी है, उसको देख लेना, एक बार रट लेना है इसको। ठीक है, और इसके बाद उत्तर प्रदेश के संदर्भ में अगर कही जाए तो बाघों की संख्या 205 दर्ज की गई 2022 के अनुसार।
अब प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष हो गए हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट टाइगर को आप अच्छे से पढ़ लेना है। 1973 एक अप्रैल, ध्यान रखना है, 50 वर्ष पूरे हुए, पूछा जाएगा ये प्रश्न। 1 अप्रैल 1973 को बाघ के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था और विश्व में अपनी तरह का सबसे बड़ी प्रजाति संरक्षण पहल ये पहली बार लाया गया था। और 1 अप्रैल 2023 को प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना के 50 वर्ष पूरे हुए हैं। और प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष होने के स्मरणोत्सव में, यानी कि उसकी याद में इस कार्यक्रम को आयोजित किया गया था मैसूर कर्नाटक मैसूर विश्वविद्यालय के अंतर्गत टाइगर प्रोजेक्ट के 50 वर्ष होने के उपलक्ष्य में, ठीक है। अगला इसी के नीचे जो बॉक्स है यहाँ पर क्या कह रहा है, इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। तो बिग कैट के अंतर्गत क्या क्या आता है? विश्व की 7 प्रमुख बिग कैट्स आती हैं, जैसे बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जगुआर, चीता, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं ये एयर अलायंस जो है ये 7 बिग कैट्स को, को सुरक्षा यहाँ पर ध्यान केंद्रित करने के लिए बनाई गई है, तो इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। अभी तक कोई समस्या आई है पर्यावरण से संबंधित चीज़ों को समझने में? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है भारत में चीते का पुनर्वास, ठीक है। भारत में चीते का पुनर्वास की बात करते हैं तो कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में रहने के लिए मुक्त कर दिया गया है जंगली चीतों को, ठीक है। और बता रहे हैं कि 1952 में देश में विलुप्त घोषित हो चुके चीतों के लगभग 7 दशकों के बाद भारतीय भूमि पर अब वापसी हुई है। और दक्षिण अफ्रीका से ये जो है 12 चीतों में को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में रहने के लिए मुक्त इसको किया गया है, तो ये इम्पॉर्टेंट है। और जो कि आप देखेंगे कि पुनर्वास प्रोजेक्ट ची-, चीता के तत्वाधान में संभव हुआ है, जो किसी विशाल जंगली मांसाहारी जानवर के अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण की विश्व की प्रथम परियोजना है। तो चीतों को जो दक्षिण अफ्रीका से लाया गया था ना, इसमें से कुछ मर भी गए हैं, तो पहली ऐसी अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण है जो विश्व की प्रथम परियोजना अंतर्द्वीपीय अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण की, जिसमें विशाल जंगली मांसाहारी जानवरों को लाया गया है, ठीक है। अब कह रहे हैं यहाँ पर आप देखना है, जैसे कह रहे हैं कि इसमें जबकि ये प्रजाति जिसे नामीबिया से भारत लाकर बसाया गया, वह अफ्रीकी चीता जिसका नाम यहाँ पर दिया गया है। देखिए आशा चीता एक था, आशा चीता, ठीक है, आशा चीता जिसके 4 बेबीज़ हैं, अभी जिंदा है, ठीक है, 4 बेबीज़ हैं। इसके बाद एक था, आप देखेंगे कि इसमें एक था शौर्य, शौर्य 10वां चीता था जो लाया गया था, ठीक है, शौर्य 10वां यानी कि 10 चीते जो है लगभग लाए जा चुके हैं, यहाँ पर 6 दिए गए हैं, 6 लाए नहीं जा चुके, मेरा कहने का मतलब है दस, छः, यहाँ पर 6 वयस्क चीतों की मौत नहीं, बल्कि उस टाइम हो सकता है डाटा अपडेट ना किया हो, 10 वयस्क चीतों की मौत हो चुकी है। 10वां कौन सा था? शौर्य था, ठीक है, जिसका नाम शौर्य था। अब यहाँ पर आपका होमवर्क क्या होना चाहिए? होमवर्क आपका होना चाहिए जैसे प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, प्रोजेक्ट हाथी हो गया, प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, प्रोजेक्ट हाथी हो गया, प्रोजेक्ट चीता हो गया, ठीक है। इन सीटू, इन सीटू क्या होता है, एक्स सीटू क्या है, क्या रोल है इसमें पर्यावरण पारिस्थितिकी के अंतर्गत, ये ज़रूर करना है। फिलहाल मैं भी पर्यावरण पारिस्थितिकी का जो एम सी क्यूज़ है इसको स्टार्ट करूँ, लेकिन इससे पहले एक बार गूगल पे आप ये सब सर्च करके बैठ जाइए, देख लीजिए, ठीक है।
अगला टॉपिक है महेंद्रगिरी, ऊपर तक समझ आ गया, ठीक है। महेंद्रगिरी पहाड़ी जैव विविधता विरासत स्थल, तो यहाँ पर देखेंगे ये जो है विरासत स्थल की बात कर रहे हैं, ये गंधमर्दन पहाड़ी को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। गंधमर्दन विरासत पहाड़ी को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। अब यहाँ पर दो और विरासत स्थल हैं जिनको घोष जिनको जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया था। हम देखेंगे कि ये ओडिशा का तीसरा जैव विरासत स्थल है। पहला था महेंद्रगिरी पहाड़ी, ये भी उड़ीसा सरकार का है, ठीक है, जैव विविधता विरासत स्थल। दूसरा था जैव विविधता विरासत स्थल उड़ीसा का प्रथम ये है मंद मंदसरू उड़ीसा का, ये दूसरा हो गया महेंद्रगिरी पहाड़ी। फिर उड़ीसा का प्रथम जैव विविधता विरासत स्थल क्या है, मंदसरू, जो कंधमाल जिला में है, यानी कि तीन है, गंधमर्दन पहाड़ी, महेंद्र गिरी पहाड़ी, फिर आपका मंदरून, ये उड़ीसा का प्रथम जैव विविधता स्थल है, ठीक है। फिर चौथा आपका जैव विविधता स्थल अगर देखा जाए तो अरी अरिट्टा पट्टी को तमिलनाडु का, ये तो हमने असम के देखे ऊपर, हम पूरे भारत में अगर हम बात करें तो चौथा है आपका तमिलनाडु का पहला जैव विविधता विरासत स्थल अरिट्टा पट्टी, लेकिन तमिलनाडु का है, तमिलनाडु का ये जो है पहला है। और प्रेजेंट टाइम में भारत में चवालीस जैव जैव विविधता विरासत स्थल है, ठीक है। और इसके बाद आप देखेंगे भारत का पहला जैव विविधता विरासत विरासत स्थल नल्लूर टेमेरिंड ग्रोव है, जो कि कर्नाटक बेंगलुरु में है। ये पीटी के लिहाज से इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ये पांचवा आपका एक तरीके से जैव विविधता विरासत स्थल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला मतलब पहला दूसरा इन द सेंस सिर्फ नंबरिंग है, पहला दूसरा तीसरा चौथा, फिर इसके बाद पांचवा आपका क्या है, ये नेल्लूर जो ग्रोव यहाँ पर विरासत स्थल है उसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया, इस टॉपिक में फिलहाल इतना ही था। अगला टॉपिक हमारा क्या कहता है, भारत के पिछहत्तर रामसर स्थल। तो रामसर स्थल का नाम आते ही सबसे पहले आपको होमवर्क क्या करना है, आर्द्र भूमि के बारे में, आर्द्र भूमि के बारे में जान लेना है। पर्यावरण और पारिस्थितिकी के पारिस्थितिकी के एमसीक्यूज में आपको पीवाईक्यू में आपको पूरा ये देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसमें क्या है, भारत की ग्यारह नई आर्द्र भूमियों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। और इनकी संख्या जो है पिछहत्तरवें वर्ष में देश में रामसर स्थलों की कुल संख्या बढ़कर पिछहत्तर हो गई है, यहाँ पर यह ध्यान रखना है। और भारत में स्थित रामसर स्थल कुल कितने हैं, पिछहत्तर हैं, यानी कि आर्द्र भूमियाँ कितनी हैं, पिछहत्तर है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर दे रहे हैं कि इसको बस एक बार रीड कर लेना है, तमिलनाडु में कितने जो है आर्द्र भूमियाँ रामसर स्थल हैं। तो देखिए जो आप देखेंगे कितने रामसर स्थल हैं जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट है, उसको बस एक बार थोड़ा सा ऐसी नज़र फिरा लेनी है। इसके बाद उत्तर प्रदेश का थोड़ा देख लेना क्योंकि यूपी का एग्जाम देने जा रहे हो। इनके एक्चुअली लोकेशंस आप देख लेना, बेसिकली क्या है इनके लोकेशन पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है। इसके बाद आप पंजाब में आएंगे तो पंजाब में भी यहाँ पर ऐसे पंजाब में आप देखेंगे यहाँ पर कई सारे वो हैं आर्द्र भूमियाँ इत्यादि हैं। यहाँ पर उड़ीसा में जैसे तमपारा झील, चिल्का झील, अंशुपा झील, ठीक है, वुलर झील। जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे सुरिनसर मानसर झील है। फिर इसके बाद यहाँ ऊपर आएंगे थोड़ा सा तो देखेंगे गुजरात में आपके पास जैसे थो, थोल झील है। इस प्रकार से मध्य प्रदेश में आप आएंगे, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में पौंग बांध झील देखने को मिलती है आपको। तो इन सब के लोकेशन इत्यादि को थोड़ा सा आप देख लेना, ठीक है। इसके बाद लद्दाख में आप देखेंगे, हरियाणा में आप देखेंगे, इसके बाद राजस्थान में सांभर झील, पश्चिम बंगाल में आप देखेंगे किस तरह के आर्द्र भूमियाँ इत्यादि हैं। तो इसके बाद लोनर झील, लूनर झील जो यहाँ पर बात की जा रही है ना, लूनर झील कहाँ, महाराष्ट्र में। तो लोनार झील जो है वो एक्चुअली उल्का पिंडों से बनी एक झील है। तो ज्योग्राफी आप पढ़ रहे होंगे उसमें आएगा ही, अभी तक नहीं आया है तो उसको भी वहाँ पर समझ लीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा ये बचता है आसन संरक्षण रिजर्व और नंदा झील और रंगनाथु, ये ये कोलोरू झील आंध्र प्रदेश में है। इससे आपको झीलों की लोकेशन पता चल रही है। मणिपुर में लोकटक झील है, ठीक है। इसके बाद असम में आपका दीपोर बील है। तो दीपोर बील क्या होते हैं, ये असम और बिहार में ज़्यादातर आपको बील देखने को मिलता है, बील ही देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में। किसके कॉन्टेक्स्ट में? डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। अब हम डिफेंस साइंस को यहाँ पर देखते हैं, रक्षा विज्ञान जिसको बोलते हैं। देखिए अब यहाँ पर क्या हमें करना है, आईएनएस इम्फाल भारतीय नौसेना में शामिल। तो आईएमएफ आईएनएस जो है इम्फाल जो है वो भारतीय नौसेना में शामिल कर लिया गया है। यानी कि ये क्या है, कहते हैं कि ये किसी अन्य स्वदेशी विध्वंसक पोत की तुलना में आईएनएस इम्फाल का निर्माण और परीक्षण में सबसे कम समय लगा है, ठीक है। तो किस देखिए नॉर्थ कोस्ट राज्य को यहाँ पर इम्फाल, अगर हम देखें, माफ़ी चाहती हूँ, इम्फाल क्या है, यहाँ पर इम्फाल का जो नाम दे रहा है, तो पहले आपकी ड्यूटी क्या है कि नॉर्थ ईस्ट के किस राज्य की राजधानी इम्फाल है, पहले तो ये जान लीजिए, ठीक है। ये पोत परमाणु, जैविक और रासायनिक युद्ध की स्थितियों में लड़ने के लिए सुसज्जित है और परियोजना फिफ्टीन बी के तहत इसे ये तीसरा युद्धपोत है, ठीक है, तीसरा युद्धपोत है। और इस युद्ध यहाँ पर चार पोतों का विवरण दिया गया है, वो कौन-कौन से यहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं, ठीक है। परियोजना फिफ्टीन बी के तहत आईएनएस इम्फाल को जो है तीसरा युद्धपोत यहाँ पर निर्मित किया गया है। यहाँ पर पोत के नाम, निर्माता और नौसेना में शामिल होने की तिथि दी गई, तो यहाँ याद रखना है, आपसे हो सकता है पूछ ले। INS Visakhapatnam, INS Mormugao, INS Imphal, INS Surat, ठीक है। आप कह रहे हैं कि पी फिफ्टीन बी के पोतों को विशाखापत्तनम श्रेणी के विध्वंसक युद्ध पोतों के नाम से भी जाना जाता है। आप कह रहे हैं यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर एक टर्म यूज़ किया था स्वदेशी विध्वंसक पोत। अब स्वदेशी विध्वंसक पोत का मतलब है पूरी तरह से स्वयं निर्मित इन्होंने किया होगा इस पोत को, जबकि यहाँ कहने का मतलब क्या है, इसको ध्यान देना है, ये टर्निंग पॉइंट है, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है कि ये जो पोत है लगभग 75% स्वदेशी उपकरणों से निर्मित है, जबकि 25% अन्य बाहर से लिया है, जबकि इसमें कह रहा है कि स्वदेशी विध्वंसक पोत है तो 75% ही स्वदेशी उपकरण है इसके अंतर्गत, ठीक है। आईएनएस इम्फाल को भारतीय नौसेना के इन हाउस संगठन वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो द्वारा डिजाइन किया गया है और ये पोत तीस समुद्री मील यानी कि से अधिकतम गति प्राप्त करने में सक्षम है। यहाँ तक क्लियर है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक क्या है, समर वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली।
ये क्या है, ये समर की जो फुल फॉर्म है वो उसको समझिए पहले। Surface to air missile assured rally retaliation, ठीक है, यानी कि भारतीय वायुसेना ने अस्त्र शक्ति युद्धाभ्यास के दौरान समर वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। ये जो परीक्षण है सूर्यलंका एयर फोर्स स्टेशन यानी कि आंध्र प्रदेश से किया गया है, तो ये याद रखना है। इसके बाद स्माइल समर मिसाइल की मारक क्षमता लगभग 10 से 12 किलोमीटर है, जिसका उपयोग कम उड़ान वाले हवाई लक्ष्यों को विरुद्ध किया जा सकता है। ठीक है, तो इसकी उड़ान कितनी है ये ध्यान रखना, कितने किलोमीटर की क्षमता है मारक क्षमता, बस इसके अंतर्गत यही है मेन है। इसका फुल फॉर्म ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि फुल फॉर्म से प्रश्न हर बार दो तीन प्रश्न आते ही आते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रलय मिसाइल का सफल परीक्षण। तो प्रलय क्या है, इसका उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न हुआ है। इसमें क्या है कि ये परीक्षण ओडिशा के तट से एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है। अब आपका होमवर्क ये कि एपीजे अब्दुल कलाम का जो नाम है, द्वीप का नाम है, वो किस द्वीप के नाम पर रखा गया है। ठीक है, इस द्वीप का नाम बदलकर पहले जो पहले कोई और नाम था उसको बदलकर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया, तो इस द्वीप का पहले क्या नाम था वो आपको बताना है हमें होमवर्क में। ठीक है, अब इसके बाद इसकी विशेषताएं क्या है, किसकी विशेषताएं क्या है, प्रलय मिसाइल की जो सफल प्रशिक्षण वो हुआ ना, इसकी विशेषता क्या है वो हमें यहाँ पर समझनी होगी। जैसे कि ये क्या है, एक लघु दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है, पहली चीज़। ये स्वदेश स्वदेशी नई पीढ़ी की सतह से सतह में मार करने वाली नई मिसाइल है, सतह से सतह पर मार करने वाली। ठीक है, इसके बाद तीसरा पॉइंट आपका क्या है, इस मिसाइल की मारक दूरी कितनी है, साढ़े तीन सौ से पाँच सौ किलोमीटर है। इस इसे मोबाइल लॉन्चर के द्वारा लॉन्च किया जा सकता है। और इसके बाद आपका आता है पांचवा आता है आपका, ये मिसाइल केवल पारंपरिक युद्ध शीर्ष के वहन करने के लिए डिज़ाइन की गई है और इस मिसाइल को पृथ्वी वायु पृथ्वी रक्षा वाहन यानी कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल नामक एक बहु वायुमंडलीय इंटरसेप्टर मिसाइल से व्युत्पन्न की संज्ञा दी जा रही है। बस इसको इतना नहीं देखना है, बस यहाँ पर मेन दो तीन चीज़ें हमें ऊपर जो हाईलाइट की है वो याद रखना है। ठीक है, इसके बाद आता है ये मिसाइल जो है चीन की डांगफेंग ट्वेल्व और रूस की एम के सेवन ट्वेंटी इंस इस्कांदर मिसाइल के समतुल्य है, उसके बराबर है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि चीन की डांगफोंग जो है ट्वेल्व वो भी आपकी प्रलय मिसाइल के समतुल्य है और एन के सेवन ट्वेंटी इस्कांदर रूस की है, ये भी इसी मिसाइल के समतुल्य है। ठीक है, अगला टॉपिक है विश्व की सबसे ऊंची एयरफील्ड के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं, विश्व की सबसे ऊंची एयरफील्ड। ठीक है, तो ये जो है लद्दाख में न्योमा एयरफील्ड परियोजना का शिलान्यास किया, किसके द्वारा, राजनाथ सिंह जो कि हमारे रक्षा मंत्री हैं। और ये जो है रक्षा मंत्री ने इसी दिन बी आर ओ यानी कि सीमा सड़क संगठन के द्वारा पूर्ण की गई अन्य परियोजनाओं का भी यहाँ पर उद्घाटन किया था। और यहाँ पर लद्दाख में स्थित न्योमा एयरफील्ड में तेरह हज़ार सात सौ दस फीट ऊंचाई पर ये बनाई जा रही है। होमवर्क आपका क्या यहाँ पर होगा, होमवर्क आपका होगा L O C, L O line of control क्या है बताना है, और जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं देश के साथ जुड़ी हैं उन, उनके बीच में क्या क्या, उन रेखाओं को क्या क्या कहा जाता है उनके बारे में देख लेना है। जैसे L O C line of control, L A C यानी कि यह चीन के मध्य वास्तविक नियंत्रण जो रेखा है उसकी बात कर रहा है, ठीक है। और एयरफील्ड पूर्वी लद्दाख में भारत और चीन के मध्य वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी है। अब कह रहा है कि यहाँ पर न्योमा जो है एयरफील्ड लद्दाख में तीसरा लड़ाकू एयरबेस होगा। तो तीसरा लड़ाकू एयरबेस जो है न्योमा एयरफील्ड लद्दाख में होगा, एयरबेस में होगा। और ये जो लेह और कहाँ होगा, थोइस दो एयरबेस पहले से ही लड़ाकू विमानों के संचालन में सक्षम है। तो दो ऑलरेडी इस लड़ाकू विमानों के संचालन में सक्षम है, ठीक है। अब इसी कड़ी में यहाँ ऊपर देखेंगे कि नेचीफू सुरंग क्या है, ये पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बॉक्सेस भी इंपॉर्टेंट है आपके। तो ये नेचीफू सुरंग कहाँ पर बनाई गई है, अरुणाचल प्रदेश में इसका उद्घाटन किया गया, हमें याद रखना है। ये सेला सुरंग के साथ राजनीतिक रणनीतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण तवांग क्षेत्र को जो है हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करती है, ठीक है। पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला टॉपिक है आपका I L thirty eight Sea Dragon सेवा मुक्त। तो ये समुद्री गश्ती जो है विमान I L thirty eight Sea Dragon को भारतीय नौसेना से सेवा मुक्त कर दिया गया है और सेवा मुक्त तो किया ही गया है। ये जो आप देखेंगे Ilyushin Ilyushin thirty eight Sea Dragon को संक्षिप्त नाम I L thirty eight Sea Dragon भी कहा जाता है और एक समुद्री गश्ती विमान और पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान है ये। और I L जो अभी इसका नाम कहा गया है, इसको इन शॉर्ट कह दिया गया I L thirty eight विमान को पूर्व सोवियत संघ द्वारा डिज़ाइन किया गया, निर्मित और विकसित किया गया है इसको। और इसमें बस इतना ही याद रखना कि समुद्री गश्ती विमान I L dragon Sea Dragon को भारतीय नौसेना से सेवा मुक्त कर दिया गया है, ठीक है। पी एट्टी वन विमान इसका स्थान ग्रहण करेगा। तो कौन इसका स्थान ग्रहण करेगा? पी एट्टी वन विमान इसका स्थान अब ग्रहण करेगा, ठीक है। एंटी ड्रोन प्रणाली इंद्रजाल क्या है? तो ये प्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता सक्षम एंटी ड्रोन प्रणाली है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पीटी के लिए। पहला कृत्रिम बुद्धिमत्ता सक्षम एंटी ड्रोन प्रणाली है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम आपको यहाँ पर याद रखना है इंद्रजाल है। जिसका नाम क्या है यहाँ पर? इंद्रजाल है, ठीक है। क्या नाम है? इंद्रजाल है, ठीक है। तो इंद्रजाल को हैदराबाद स्थित निजी क्षेत्र की कंपनी ग्रेने रोबोटिक्स के द्वारा निर्मित और विकसित किया गया है। पहली चीज़ ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्या है? इंद्रजाल स्वायत्त एंटी ड्रोन प्रणाली शत्रु पक्ष के ड्रोनों को पता लगाने, उसे ट्रैक करने और उन्हें निष्क्रिय करने में सक्षम है। तीसरा क्या है? इंद्रजाल प्रणाली 360 डिग्री सुरक्षा प्रदान करता है और जो 4000 वर्ग किलोमीटर तक के क्षेत्र की सुरक्षा करती है। तो 360 डिग्री की सुरक्षा यह प्रदान करता है। इसके बाद क्या इंपॉर्टेंट है? इंद्रजाल विश्व की एकमात्र स्वायत्त व्यापक क्षेत्र वाली सी यू ए एस यानी कि counter unmanned unmanned aircraft system है, ठीक है। विश्व की एकमात्र स्वायत्त व्यापक क्षेत्र वाली सी यू ए एस यानी कि काउंटर अनमैंड एयरक्राफ्ट सिस्टम है ये। तो पीटी के लिए कुछ कुछ चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है जो मैंने ऑलरेडी हाईलाइट कर दिया है। तो फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो को हम यहाँ पर इतना ही रखते हैं। कल हम इसमें इसी में थोड़ा और आगे पढ़ेंगे रक्षा विज्ञान में।
को पूरा ख़त्म करते हुए फिर हम अगले टॉपिक को, नए टॉपिक को शुरू करेंगे। देखते हैं वो अगला टॉपिक क्या होने वाला है। तो फ़िलहाल के लिए अभी तक इस वीडियो को यहाँ पर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें वीडियो को, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और हमारे साथ निरंतर बने रहें। अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें, विश्वास रखें आपको वीडियो मिलेगा, आप निश्चिंत रहें, बस इसको लगातार देखते रहें और लोगों के साथ शेयर करें। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं और जिस तरीके से मैं आपको पढ़ा रही हूँ, हर तरह से कनेक्ट कर रही हूँ, ज़्यादातर आपको वो नहीं देखने को मिलेगा बाहर। तो इसलिए किस तरह से बेसिक के साथ, बैकग्राउंड के साथ चीज़ों को समझना है, सिर्फ रटना देखना नहीं है, पढ़ते हुए समझते हुए चलना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में।